रादौर में सरकार द्वारा एक वर्ष पहले आधुनिक सुविधाओं से लैस पचास बेड के हॉस्पिटल के निर्माण की घोषणा की गई थी, लेकिन एक वर्ष बीत जाने के बाद भी हॉस्पिटल का निर्माण कार्य शुरू नहीं हो सका है, जिसको लेकर स्थानीय लोगों में भारी रोष है। करीब एक वर्ष पहले हॉस्पिटल के निर्माण कार्य शुरू किए जाने को लेकर सभी स्वास्थ्य कर्मियों से स्टाफ क्वार्टर खाली करा लिए गए थे। तब लोगों को लगा था कि अब जल्द ही हॉस्पिटल की नई बिल्डिंग का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा, लेकिन अब तक हॉस्पिटल की नई बिल्डिंग का निर्माण कार्य शुरू नहीं कराया गया है। आपको बता दें कि सरकार की घोषणा के अनुसार रादौर में आधुनिक सुविधाओं से लैस चार मंजिला पचास बेड का हॉस्पिटल का निर्माण किया जाना है, लेकिन अब बताया जा रहा है कि कुछ तकनीकी पेच के कारण यह कार्य अधर में लटक गया है। कोरोना महामारी के दौर में ब्लड बैंक में रक्त की कमी के चलते थैलेसीमिया के मरीजों के लिए गांव सिलीगाला में यूथ क्लब द्वारा रविवार को सरकारी स्कूल में दूसरे रक्तदान शिविर का आयोजन किया। रक्तदान शिविर का शुभारंभ सिविल हॉस्पिटल रादौर के एस एम ओ डॉक्टर विजय परमार ने किया। रक्तदान शिविर में सिविल हॉस्पिटल यमुनानगर की टीम ने डॉक्टर निशा के नेतृत्व में अपनी सेवाएं प्रदान की। इस मौके पर शिविर में अठासी ग्रामीणों ने स्वेच्छा से रक्तदान किया। इस अवसर पर एस एम ओ डॉक्टर विजय परमार ने कहा कि रक्तदान महादान है, हम रक्तदान करके किसी के भी अमूल्य जीवन को बचा सकते हैं। उन्होंने कहा कि अठारह वर्ष से अधिक का कोई भी युवा स्वेच्छा से रक्तदान कर सकता है। इस अवसर पर उन्होंने क्षेत्र के अन्य गांवों से भी रक्तदान के क्षेत्र में आगे आने की अपील की।
इनका कार्य सराहनीय इसलिए भी है कि आप देखिए कि दान देना बड़ा आसान है। मान लो किसी के पास करोड़ों रुपये है, उसमें दो चार लाख रुपए दे भी दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो बच्चे थे यहाँ पे उन्होंने बड़ा बढ़ चढ़ के इसमें अपना पार्टिसिपेट किया। और मैं ये उम्मीद और आशा करता हूँ कि सारे गांव वाले अगर इसी तरह से यहाँ अपने गांव में कैंप्स लगवाएं, ब्लड डोनेट करें, तो हमें किसी भी, चाहे वो गरीब है या अमीर है, उसको ब्लड की कहीं पे भी ऐसी नहीं रहेगी कि उसको ज़रूरत पूरी ना हो।
स्वास्थ्य विभाग की टीम ने डॉक्टर लाल बहादुर के नेतृत्व में रविवार को गांव पालेवाला में बयालीस लोगों के कोरोना वायरस की बीमारी को लेकर सैंपल लिए हैं। इस अवसर पर सिविल हॉस्पिटल रादौर के एस एम ओ डॉक्टर विजय परमार ने बताया कि रादौर उपमंडल में अब तक चार सौ चौबीस लोग संक्रमित पाए जा चुके हैं, जिनमें से चार सौ सात लोग बीमारी को मात देकर ठीक हो चुके हैं। केवल सात लोग अभी भी संक्रमित हैं, जिनमें से छह लोगों को घर पर इलाज के लिए आइसोलेट किया गया, जबकि एक व्यक्ति को हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया है।
देखिए, हमारे पास अभी तक जो कोविड पेशेंट्स हैं टोटल अभी तक जो हमारे पास हुए हैं वो चार सौ चौबीस हैं, जिनमें से चार सौ सात लोग हैं जो ठीक हो चुके हैं और दस की इसमें मृत्यु हुई है। और अभी हमारे पास जो एक्टिव केस चल रहे हैं वो सात केस चल रहे हैं, जिसमें से छः अपने घर में ही है और एक हॉस्पिटल में है। और टोटल सैम्पलिंग अब तक हम पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे कर चुके हैं। और सबसे मैं अपील यही करता हूँ कि आप अपनी टेस्टिंग कराएं, जितनी आप टेस्टिंग कराएंगे उतना अच्छा है, ताकि हमें एक पता लग सके कि हमारे पास कितने ऐसे हैं जो बीमार हैं। क्योंकि कोविड अब अगर हमें पता लग जाता है कि कोविड किसी को है, पॉजिटिव है, तो वो अपने घर में उसका ट्रीटमेंट हो रहा है, वो चाहे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट कराए या घर में कराए, हमें उसमें कोई भी इतराज़ नहीं है। सिर्फ इतना ज़रूर है कि हमें अगर ये पता रहेगा कि हमारी कम्युनिटी में कितना है, तो हम इसको और आगे आने से रोक सकते हैं।
इंकलाब स्पोर्ट्स कराटे की ओर से गांव तिगरा में खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता में करीब तीस छात्र छात्राओं ने भाग लिया। इस मौके पर कराटे एक्सपर्ट जयप्रकाश ने इंकलाब स्पोर्ट्स कराटे के बच्चों का टेस्ट लिया। प्रतियोगिता की अध्यक्षता कोच शेर सिंह मलिक ने की। प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। इस मौके पर इंकलाब मंदिर के संस्थापक एडवोकेट वरियाम सिंह ने कहा कि इंकलाब स्पोर्ट्स कराटे ग्रुप का नाम ही बच्चों में राष्ट्रभक्ति पैदा करता है। इस तरह के आयोजन आज की जरूरत है। उन्होंने कहा कि इंकलाब स्पोर्ट्स कराटे ग्रुप के माध्यम से राष्ट्र में इंकलाबी मुहिम को भी बढ़ावा मिलेगा। रादौर में पुराने कमेटी चौक के पास अखिल भारतीय मौर्य महासभा ने मनाई सावित्रीबाई फुले की जयंती। अखिल भारतीय मौर्य महासभा की ओर से पुराने कमेटी चौक के पास स्थित ऑफिस में रविवार को सावित्रीबाई फुले की एक सौ नब्बेवीं जयंती धूमधाम के साथ मनाई गई। कार्यक्रम में मौर्य महासभा के प्रदेश सचिव राजेश कुशवाहा मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित हुए। इस अवसर पर अखिल भारतीय मौर्य महासभा के अम्बाला मंडल प्रभारी संदीप सैनी व जिला प्रधान सतीश सैनी के नेतृत्व में स्थानीय लोगों ने सावित्रीबाई फुले के चित्र पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि भेंट की। इस अवसर पर कार्यक्रम में सावित्रीबाई फुले को भारत रत्न अवार्ड देने की मांग भी की गई।